बेहद शॉकिंग खबर आ रही है। अबिगेल और sanam जो दो टेलीविज़न एक्टर्स को पकड़ा गया है, वो लोग जो हैं उनके घर से CHARAS baramad की गई है। जी हाँ, उनके घर से CHARAS baramad की गई है। पेडलिंग में नाम आने का अंदेशा जताया जा रहा है। टीवी के दो बड़े एक्टर्स जिनको आप टेलीविज़न स्क्रीन पर देख चुके हैं, जिनकी वेब सीरीज़ आने वाली है, आप nach baliye में डांसिंग शो में देख चुके हैं, उनके घर से, sanam johar के घर से ड्रग्स मिले हैं NCB को। अबिगेल के घर से भी Drug मिले हैं। नाम हालांकि थोड़ा कंफ्यूजिंग है, sanam उनके बॉयफ्रेंड का नाम है, अबिगेल गर्लफ्रेंड का नाम है। उनके घर से Drug मिला है और बड़े एक्टर्स के नाम लिए हैं। पेडलर्स के कॉन्टैक्ट से इनका कॉन्टैक्ट निकला। क्या पेडलिंग और Drug सिंडिकेटिंग में भी इनका इन्वॉल्वमेंट है? ये एक बड़ा सवाल उठता है जब इनके घर से ड्रग्स baramad किए गए। ड्रग्स की बरामदगी बहुत बड़ी बात है। रिया चक्रवर्ती के घर से कुछ baramad नहीं हुआ है, ना ही शौविक के यहाँ से हुआ है, लेकिन ये जो टेलीविज़न स्टार्स हैं इनके घर से Drug baramad किया गया है पेडलर्स की तरह। तो क्या ये पेडलिंग में शामिल थे या क्या प्रोक्योरमेंट में शामिल थे? ये एक बड़ा इल्ज़ाम लगता है। और इसके बाद कड़ी खुल जाती है। जितने लोगों से उनका संपर्क है, जो लोग उनसे बातचीत करते थे, जिनसे भी Drug चैट्स है, इनके फ़ोन को सीज कर रही है NCB। जो भी निकल कर सामने आएगा वो अब इन NCB के रडार पर आ जाएगा। NCB उससे पूछताछ करेगी। इस वक्त की बड़ी खबर, अबिगेल और sanam के घर पर Drug मिला है। बड़े टेलीविज़न एक्टर्स हैं ये दोनों। Drug कार्टेल अनुज केसवानी से कांटेक्ट होने के नाते Drug पेडलर्स जो पकड़े गए थे उनके कांटेक्ट टू कांटेक्ट होने, उनके मोबाइल डेटा से रिट्रीव होने के बाद इनका संपर्क मिला है। NCB तमाम पूरे संपर्कों को एक बृहत नज़रिए से, ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट से देख रही है कि क्या किससे कनेक्टेड था, कौन कैसे कार्टेल्स चलते थे, किस कार्टेल में कितने लोग हैं, कहाँ तक पहुंच है, कौन पार्टीज में सप्लाई करता था। इस दिशा में अबिगेल और जो sanam johar के घर का ये जो बरामदगी है CHARAS की, ड्रग्स की, ये बेहद बड़ी हो सकती है। बने रहे मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।